और आईए मित्रों, अब हमारे पास एक कवी शेश है, मैं उन तक पहुचना चाहता हूँ, उससे पहले चार पंतिया मुझे कहीं याद आती हैं अपनी के जिनके शौर पराकरम से गौरवशाली दिन मान रहा, जिनके शौर पराकरम से गौरवशाली इतिहास रहा, पुल्वामा के बदले घर में घुसकर दी है खूब सजा, और किंतु अभी तुम रुक मत जाना, घर के भेदी बाकी हैं, तुम्हें कसम है भारत मा की, जिन्दा भी गर एक बचा, तो इस तरह के हमारे सैनिक हैं, इस तरह का हमारे देश का प्रतिनिधित्व है इस समय, आईए मैं उसी भाषा का एक और कभी आपको सौपना चाहता हूं, जो है गौरव साक्षी, राजगर से हमारे बीचे, गौरव बहुत-बहुत स्वागते हैं आपके, बहुत-बहुत धन्यवाद भासकर न्यूस का और कभी दरबार का, अधरणी मुकेश मासुम जी का भी दन्यवाद मुझे यहां अमंत्रित किया, भाई शुबम ने नारी शक्ति की बात की, मैं एक मुक्तक नारी शक्ति के सम्मान में यहां पढ़ना चाहता हूं, उसके बाद मैं कभी आपका प्लाता हूं, बहते दरिया का आब होती है, एक महकता घुलाब होती है, बहुत-बह बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- समरपित को चंद में पढ़ना चाहता हूं स्वागत स्वागत शोर्य पराक्रम की अनुपम अनूठी मिसाल है हिंद की सेना जल धरान भतीनों ही रूपों में खुब कमाल है हिंद की सेना और सहाब परिवार के बिना सीमा पर अपना समय व्यतीत करती है और दुश्मनों का नाश भी करती है तो शत्रू को काटती उम्र को बिना परिवार सीमा पे हिंद की सेना शत्र को काटती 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 उम्र को भीना परिवार सीमा पे हिंद की सेना अपने मन को मारती आतंकियों को भी सीमा पे हिंद की सेना शत्र तो करती है धारण धेर्य भी करती है सीमा पे हिंद की सेना और आतंकी क्षेत्र के क्षेत्र के क्षेत्र मिटाती है सीमा पे हिंद की और हम याद करें उन शहीदों को भी जिनके कारण यह वतन बन पाया है तब एक कविता में आपके बीच में जिन से है अस्तित्व वतन का जिन से जनगन अधिनायक है याद रहे उन वीरों की जो आजादी के नायक है जिन से है अस्तित्व वतन का तो कौन थे साब पराधिन भारत को मुक्त करवाने में कई महापूरुशों का रहायोगदान है आजाद भगत सिह बोसव उधम सिह आधिकांतिकारियों ने दिया प्राण दान है गांधी के विचारों ने किया पोशित भारत को भीमराव जी से रचा गया सम्विधान है सेखडो युवाओं ने दिया है मौन बलिदान यूही नहीं कहलाया भारत महान है जिनके बलिदानों के कारण हिंद धरा सुखदायक है याद रहे उन वीरों की जो आजादी के नायक है आसतीन में हमारे पल रहे कई साप जिन है अपने मुलक से भी गेर मुलक प्यारा है हाफिज सईद को जो बाप अपना मानते हैं आतंकी कसाब जिन की आखो का तारा है तो सेना के सर्जीकल इस्ट्राइक पर प्रश्न चिन है चंदनेताओं की देखो क्या विचार धारा है सारे जय चंदगर देश मेरा छोड़ दे तो सारे जहां से भी अच्छा देश ये हमारा है जिन को माना है नायक वे नायक ही खल नायक है याद रहे उन वीरों की जो आजादी के नायक है जिन से है अस्तित्व वतन का जिन से जनगन अधिनायक है याद रहे उन वीरों की जो आजादी के नायक है बहुत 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 धन्यवाध गौरो बहुत उंदा कावे-पाठ किया तुमने और जिस पाकिस्तान की तुमने बात की अभी मैं देख रहा था बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चाहरा है अभी भी के पाकिस्तान से इस विशे पर बैठ कर बात्चीत हो लेकिन वो बात्चीत के लायक है ही नहीं तब मुझे कहीं अपनी पुरानी चार पंतियां याद आती है कि फोकट की बात कायू बखेडा न कीजिए मुर्दे गड़े हुओं को उखाडा न कीजिए और कुटे की पूँच तेड़ी है तेड़ी ही रहेगी कुटे की पूँच तेड़ी है तेड़ी ही रहेगी फोंगली में बार बार घुसेडा न कीजिए हम लोग कई बार प्रयास कर चुके हैं लेकिन वह ऐसी कुटे की पूँच है जो कभी सीधी हो ही नहीं सकती उसका केवल केवल और केवल एक ही इलाज है कि काड़ दी जाए क्या बात है आईये मित्रों बाचीत करते करते समय का पता ही नहीं चला हमने तीनों कवियों को बहुत खूब सुना आप लोगों के उजल भविष्य के लिए कवी दरबार और भासकर न्यूस दोनों की अनन्य शुभकामना है ऐसे ही आप कविताएं रचते रहें आगे बढ़ते रहें और आप भासकर न्यूस पर कवी द अरबार हर शनिवार रविवार देखते रहें दीजे मुझे इजाजत नमस्कार शुभरात्री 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 शुभरात्री